है। तो ये इसकी नंबरिंग हो गई। जलमंडल, जलमंडल क्या होता है? अगर आप किसी भी स्पेस पे जो आदमी है उससे पूछेंगे कि भाई आपको पृथ्वी कैसे दिखती है, तो आप देखेंगे कि वो कहेगा कि मुझे ब्लू प्लैनेट दिखता है, पृथ्वी नीला ग्रह है। पृथ्वी का 31% भाग जो है पूरा जल ही जल है, केवल 29% भाग ही ऐसा है कि जहां पर जमीन है। जलमंडल में जल के सभी प्रकार हैं, यानी महासागर और नदियां, यहाँ झीलें हैं, हिमनदियां हैं, ग्लेशियर्स हैं, जमीन के नीचे भी पानी है, वायुमंडल में भी पानी है, वो भाप के रूप में, जल वाष्प के रूप में। तो पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का 97% भाग ये कहाँ है? ये ओशंस में है, ये महासागरों में है, ओशंस में कह दीजिए इनको। और ये सब सलाइन वाटर है, खारा पानी होता है, तो हम इसे पी नहीं सकते, तो 97% तो वेस्ट हो गया हमारे लिए। सऊदी अरब जैसे देश है, वो यही पानी यूज करते हैं, इसको मीठा करना करके इसको यूज करते हैं। तो मानव के उपयोग में वैसे तो ये नॉर्मल नहीं आ सकता। जो बाकी जल है उसका बहुत बड़ा भाग जो है वो ग्लेशियर्स में है। यहाँ पर बहुत सारे ग्लेशियर्स हैं, यहाँ ग्लेशियर्स हैं मतलब स्नो में, हिम नदियां हैं, और बहुत बड़ा भाग ये भी है जो जमीन के नीचे है। तो जल का बहुत कम भाग ऐसा है जो अलवणीय है, यानी कि जो मीठा पानी है, मनुष्य जिस, जिसे इस्तेमाल कर सकता है। आप ये सोचिए कि नीले ग्रह में रहते हुए भी हमारे, हमें पानी नहीं मिलता, पानी की कमी है। तो एक यहाँ एक इसका बाइफर्केशन बताता हूँ, इसको थोड़ा और अच्छे से बताऊंगा। 97.2 महासागर है पूरा, और इसका एक भाग देखिएगा यहाँ पर कि हिम चादरों और भूगर्भ में संचित जल ये हो गया टोटल। इसका 0.03% ये पीने योग्य है, यानी कि अलवणीय जल है। यानी और थोड़ा अच्छे से समझने की कोशिश करें तो पूरा ओशंस 97.2 हो गया, 2.8 पानी जो है वो हमारे पास मीठा पानी है। अब इस मीठे पानी में भी पूरा नहीं पी सकते आप, क्यों? क्योंकि मैक्सिमम पानी जो है वो बर्फ के रूप में है, ग्लेशियर्स के रूप में है। अब इसीलिए कनाडा में कहते हैं कनाडा में कभी भी पानी की कमी नहीं होने वाली। अब ग्राउंड वाटर जो हो गया जमीन के नीचे वो 0.63% है। अब इसमें आप आइए, ये जीरो पॉइंट, इस, इस पूरे गोले में मतलब 2.8% का हमने गोला बनाया और 2.8% का केवल 0.02% यहाँ पर अब मीठा पानी हो गया जो हम यूज कर सकते हैं। लेकिन ये पानी भी देखिए, या तो वो लेक में है, तालाबों में है, या वो फ्रेश वाटर लेक है, कुछ भाप बन के है, कुछ स्ट्रीम में चल रहा है, कुछ जमीन के में जज्ब पानी है। तो ये सारे पानी इस तरीके के हैं जो हम कहीं तरीके से यूज कर सकते हैं। यानी पानी बहुत अनमोल है, ध्यान रखिएगा।